Welcome everyone to my lectures on judicial interpretation of the preamble of the Constitution of Bangladesh. Judicial interpretation नी आमी को एक्टी लेक्चर आजबो, preamble रुपरे, कारण एक्टी लेक्चर ए एक घंटार मुद्धे, इते शेशकरा कहुनी सम्भव नाए. इंटर्पेटेशन बलते आमरा एटार इंटर्पेटेटेव नी रूल आछे, शेगुली ने कथा बोल्बो, एबाँ आमादेर सुप्रीम कोर्ट, preamble नी बिभीन्ड मामला, ये बिभीन्ड दरने मंतोंबो करेचे, शेगुली रुपरे आमरा एनलासिस देग्बो, एबाँ शेग्टर्पेशन बिभीन्ड दरने मंतोंबो, एबाँ बिभीन्ड दरने मंतोंबो, एबाँ रूल ये बिभीन्ड दरने मंतोंबो, एबाँ दरने मंतोंबो, एबाँ एबाँ जिए बिभीन्ड दरने मंतोंबो, एबाँ दरने मंतोंबो, एबाँ दरने मंतोंबो, एबा व्रपेर प्रटिजिस अम्र विश्चिर भावे विश्चित शरक विपुडrem तरक प्रशितर टौर्टो विध मियन स्टुटू है करिक्वाव इंवा कर्वबू एबिश्चय मुखेट आपि अधिना दी चन्स स्टूुटिशनला व्रमी रफेर खौडौ एबिश्चय कर्व towards enforcement of the preamble. Well, let's start our lecture. अम्र पृत्रमी आशे, जे अनौर हसें चोधिर वसिस बंगलदेश, फेमास एथ अमेंड मेंडेश, एकेसे, अमादेश सुप्रेम कोड अच्छुन्दर कथा बुलेचे, that we are relieved of the anxiety as to whether the preamble is a part of the constitution or not, as it has been the case in some other country. शुदरंग आमादेश देशे, शकोल प्रकार दुष्चिन्त अथेके, आमादेश सुप्रेम कोड मुक्तो एविशव एठाथे, जे प्रियांबल की पार्ट ना की पार्ट ना, करन कोड़ कोड़ देशे, कोड़ कोड़ जुरिजिक्षने, ये भी शें शंधेवाचे, शेह रेफरेंस देए, आमादे एठ तमेंटमेंटे, आमादे सुप्रेम कोड़े टे बुलेचे, that we are relieved of the anxiety. ये भी शें आमादे आर कोड़ शंधे होने, कोड़ दुर्ष्टिंता होने, Settle, Operative Part, आमेटा एए संधेस्टामी नियाशना, अजे लिंकेज तो मादे लास्ट लेक्षर, आपड ये जुदिशियल एंफोर्स्मेंट, जुदिशियल इंटर्पेटेशन सेग्मेंट ये चोले जाच्छे, इए अजा की मामला है, ओंस्टिशन एटता मिन मेंट केई से, पेराग्राफ 480 एतती आमड देखी, फे खुब इंपार्टन एट पोइन अचेश्टामी आच्छे, आमरे एक्ट्टी एनलाइस्स कर बोज़ जाच्छेश्टा कूरी, इन इस केई, we are concerned with only one basic feature. आमरो सबाई जानी जे जखन हाईकोट डिविशनेर अनिक गुली पर्मेनेंट बेंच तो इड़ी कड़ा होलो एक्त अमेंडमेंडर माँथ होलो, तोखन एटेकी चैलेंज कड़ा हो चले यह मामलाई. आमी शेदिगे जाच्छी न, ओखने प्रियम्बल नियेकी कथावेची, शेटेने एकोट आमी फोकस कोच्छी. ओखने तो ओई मामलाएँ, ओई मामलाएँ, ऐ विशवेच चे, जे एक्ता कंस्तिटेशनल अमेंडमेंडर बोईध होता, प्रियम्बल दिये जाचाई करा जाबे नाकि जाबे ना. आगे मी मूल बैपटा बुझाच्छे, जब प्रियंबल दे जोधी, एक्टा कॉंस्टिशिशनल अमेंडमेंडे, बोईधोता जाचाई करा हॉय, eventually, that amounts to judicial enforcement of the preamble. शुद्रे आमादर एक्षेने मूल अद्धी शुच्छे, to analyze the possibility of judicial enforceability of the preamble of the constitution of Dhanimaडेश. तो एक्टामेंडमेंड केसे, कोट पुरिशकर भावे बोलचे, that in this case, we are concerned with only one basic feature, the rule of law. Marked out as one of the fundamental aims of our society in the preamble. अठ्थत, ओधी हाईकोट दिशनल पर्मानिंट बिंचे भाक्कोर अटा, एटी की, प्यंबले जिये rule of law हैर कथा बोला आचे, शेयी rule of law के की, भोंग कोच्छे की ना, भावेलेट कोच्छे की ना, प्यंबले जिये rule of law है कथा बोला आचे. येपक शेटाके basic feature धुरे, शेटाके जोडी भावेलेट कोडे ताले आमने शेटाके बाद दिभो, कोई एमेंडमेंट के बार्द दिभू, Constitutional 8th Amendment अगे. पर्मानित कीदा आच्छे? कोट बोला छे, दे वालिट अफ इम्पून एमेंडमेंड में बी एक्जमेंड विकर विदा रिसोट इंट दे डॉक्रिन बेसिक फीचर अन दे टाचस्टोन अफ प्यम्बल इट्सव, खुबी हेवी एक्टे स्टेप्मेंट, अमनों शबाई जानी ये एक्टमेंड मेंडमेंड केई से हाई कोट दिभीशनेट, पर्मानिन बेंच स्थापन टा, एथी की Constitutional basic feature के लोंगन कोच्छे ना की कोच्छे ना, एटे आटे इशू छेलो कि इट्सव, शेई basic feature के अक्टा, कोण basic feature शे basic feature होच्छे प्रियंबले भीतोरे जे रूल अफ लौ बोले दावाच्छे शे basic feature, एटे एक्टा कोथा एकना आरा अनिग्विल इंट्रेटेशन आच्छे आर एखने जोश्चे 480 प्रियंबले भीतोरे प्रिश्कर कोड़े जे एए basic feature होच्छा बाद देओ शड़ा शड़ी प्रियंबले माध्धोमे एटा इटा constitutional validity आमरार चेक कोटने पाड़े तर्मने, आमरा की पिलाउँ एट प्रियंबले भीतोरे अप्ली आप्रियंबलच कोरанom एप्लम लुढ़ भीति प्रियंबलच कोड़े इनलिनी चोली प्रियंबला बादे constitutes प्रियंबलच भीति प्रियंबलच भीतोरे to बीति को माध्तक तर्मनीर इनल रनीनीइबड़ीश है सब्क्रिनीबलच traditional Eighth Amendment case. पुर पुरिष्टर को बोलेचे, अम्रार एक्ते कोटेशने जाई, the impugn amendment, that means Eighth Amendment, is to be examined in the light of the preamble. I have indicated earlier that one of the fundamental aims of our society is to secure the rule of law for all citizens and in farthings of that aim, Part 6 and other provisions were incorporated in the Constitution. fundamental aim होच्छे, Constitution भी तरे बोले दावाच्छे, preamble. आशे fundamental aim होच्छे, एक्ते बोईशिष्ट होच्छे, rule of law. चेखने एक्ते फोकस कोच्छे. Now, by the impugn amendment, that structure of the rule of law has been badly impaired. कोट बोलते चाच्छे? ये एक्ते एमेंडमेंट इन मांत्व में, preamble न मुग्धे, जे rule of law एक्ता फीचरा चे, शेती धांख्षो हेच, शेती नाश्टो हेच. एबंग एए ग्राउंडे केंदू, eventually, the court declared that the Constitution 8th Amendment to be null and void. कीवाब इबेसिक स्ट्रक्चेर लोंगण कोड़े, 8th Amendment बातील होएचे, आमरे शेटार detailed discussion इखने जेती चाच्छी रा. आमरे इखने जेती चाच्छी शुगे मात्रो, how was the preamble utilized in the Constitution 8th Amendment case? ताहले एटे आमादे शेंड़ अत्त्त परिश्कार होलो, जे Constitution 8th Amendment केईशे, प्रियम बलेर जे Rule of Longshot शेकर भित्ती ते, Constitution 8th Amendment इर, Constitutional Validity जाचाई कोड़ा होएचे, जाचाई कोड़े, 8th Amendment के बातील होशेना कोड़ा होएचे, तार मानी होच्छे, प्रियम बलेर, Rule of Longshot शेकर जुडिशेली इन्फोर्सेबल, तार मने खुंचे अमने निक्स धापे गला, आमने धापे ते विच जलना, आमने पुझे बले जे एक नधा Constitutional पार्ट कीना, तार मोर्ट बलेशे एक अपरेटी पार्ट कीना, करहें जगुद्ट की ऐतकी रिला जुदीशिली जुदुदैल कीज़ा ॢणा सरी जटकिज़ा जुदुदीशिलीए रिस हेल एढके लेने ची जुदूदीशल कों खेच हा ph Cathac第 1 April तो रिसर्चेर नियम होच्छे, पक्खे बंग बीपक्खे शब आर्गुमेंटी तुले धर्टा हावे, शुदरंग आमी एद तेमेन मेंटे केसे, प्रियम्बले जुडिशाल एन्फोर्स्मेंटे पक्खे जे कथा बला होच्छे, शे गुले अतक्खन बोल्ला, एबर आमरा एकनौबल, एबर आमरा ठीचिछ, अतक्खन बोला होच्छे, ये विपक्खे एन्ताइ कि शुट्यम्स तार्ट आज़्ग बेंटाच्छे, शे गुलूर कोएक ताम ना तुले धर्टछी, एकनौबल, बढग प्रेम्बल अमरेकन अट्टटचेर, एकनौभर, अबर बगर regarded as the source of any substantive power of the government. खुबी पुरिश्कार पुरी बुलाची. यह American constitutional preamble, कोखो नही, as the source of substantive power of the government, हिशबे काच कोच्छा. ता मने इतके, direct source of substantive power, कोखो नही, बला जाबेना. इतके traditional observation. अचे आमने देख्छी, और यार शम्न जाच्छी. आमने आरेक्टे कोचिशं नहीं. अचे खुब आमने एनफोर्स्मेंट फोख। झाट मुजटलाब, इतके बीपोख। जुदिशियल, इतके judicial observation ना, अचे मामने आट्रोनी जनले अबसेस्फेस्ट. आमने शेट देख्टे देखे, गत लिक्चरे, अब हमनों बुलाचिलाम जे ए जज्जमन इंडिया थी 73 ते चेंग होई जे चेंग होई जार पोले अबार 89 ते पूरुनु जज्जमन के रिलाई कोरे अमा देर सुप्रीम कोटे बार आर्गी कोरा होजी की अर्गी कोरा होलो। और अप्रप्रेंग कोट अज्जमन केसे अरी टांटने रिफरेंसम्न रपाया इन स्रीमति इंदिर गंधि वर्स राज नायन कुबि भीक्षतक अममला इंडिया 1975 25, Justice Methu in the Indian Supreme Court, the preamble, though a part of the Constitution, it is not a source of power, it is not a source of power, and it is also not a limitation upon that of the ideological aspirations of the peoples. That means, the preamble is effective, it is not an ineffective part of Justice Methuels. Now, we have seen the entire argument. The Indian Supreme Court judge observed, what we have seen? I find it impossible to subscribe to the view that the preamble of the Constitution holds the key to its basic feature. The preamble cannot affect, or through light, through light, on the meaning of the enacting words of the Constitution. Therefore, therefore, what do we have said? We have said that the Indian Judgment Act has been said, directly we have used the reference to it. So, we have to analyze the context, we have to refer to it. Therefore, though our preamble was voted upon, and is a part of the Constitution, we have seen that the Constitution has been created by the Constitution of the Constitution. It is really a preliminary statement of the reasons which make the passing of the Constitution necessary and desirable. And therefore, these rules are done by the Constitution, and has been allowed to have a good decision. So, is that if the rule of the Constitution was ready and the rule of the Constitution has been taken? अम्या कोटेशनार बाक्योंक्षव तो देखी as observed by Gajandra Jitkar in Berubari Union and Exchange of Enclips and what Willowai has said about the primal to the American Constitution अग्या अम्या देखी अम्या अम्या देखी American Constitution ने the state printer namely that it has never been regarded as the source of any substantive power is equally true about the prohibitions and limitations शुदरयं Preamble के the source of substantive power कौकुन आपहार कॉना जाबेखी ने Preamble के as the source of substantive power कौकुन आपहार कॉना जाबेखी ने इता थामात्न अमात्न गिदू अमादसुप्रिम कोतरमात्न Indian Supreme Court एक जन जाच इता बोलचन अचह आपर शैष्कोर चन किद्ये, The preamble of our constitution, means of Indian constitution, Cannot, therefore, be regarded as a source of any prohibitions or limitations. Justice Chandrachad, छाप बोले चन को नम्रथी बीटरस्टींडिग, Justice Chandrachad, जे पोले चन एक पृथा चाहिए को भुम्र बोले चन कोफ बुरति ते कि अगरा है चुरा त्रोदीश्यूनटेश्टी के? वह बेसिक स्टुक्चर्चर इसक्राइब देरीं अज़ आज़ आज़ सोवें देमोर्टिक रिफाब्लिक. तर मने मिनारवा मिल मांबलाई, उनी बोलोचे थिहां, प्रियंबल थेके बेसिक स्टुक्चरर नितिता डियूस्क्राइब जेते पाड़े. अमने बेसिकी स्ट्रक्चर में तुर कैखों जाची ना, विट्टा कॉत्टा तुका आचे, की आचे ना आचे, शेट आमने बेसिकी स्ट्रक्चर लेक्चेर देगभू, तो एखाने एक्टा कॉता पुरिश्कार प्रियम बुलनी है, जस्तिस चंद्र चार्ड आगेर मामलाय अमने अचेता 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 अचेत यह स्वाल रहीडरी क्यकेते अपरिश्कार बोले चिर द àsना परिए के इस वाड़ा हो मैं रहीडिश्कोर बुल है म्य खंच यूडिशिकाल बूलने लुड़ए में अपरेंट डोड़ा कीचा इस वाड़ा का Tribun देसे पर रूल न मुद्ध रूल नमद रूल फ्राइब टाम ठाइब जी जुडिशिली गफासाबल एंप ञंदिशिझन रिधिद टांदन रडिट हव थन इपिटर मुडन्यद, बैपन रख मझासाइब गभास टांद बैगा भंडव पेस तो जुदिए च्छाखती पाड़ी तुछी जी पूसिए ऑत्यान युदिदिए चुछी कोड़ी गाती तुछी तुछी में द खुछी परेंग हग्ण है। जिस रिफ्रीम कोट अमधिर के टिरली इता बुलची जिए अडिशल एंपर सेबूल अब आम शोकूची जिए करेंट वेफ टकी अमधिर गलोब इसलिए पूलच जाई शरप प्रिथी मिल शेखने what is the recent trend, what is the latest trend regarding judicial enforceability of the constitutional preamble, okay. Oxford Encyclopedia, Constitutional Lawyer, is not the case, Ryan is written. It is also a result of the rise of general constitutional principles. rise of general constitutional principles, which are frequently used today to measure the constitutionality of legislative and executive measures and sometimes even of constitutional amendments. the legislationary constitutionality check, constitutional amendmentary check, and the justiceability of constitutional preambles recognized in a growing number of jurisdictions. the legislationary constitutionality test preamble. constitutional amendmentary constitutionality test preamble. preamble, which we have done in 1989, we have not referred to in 1989, but we have clearly attached to the attack. that the constitutionality of a constitutional amendment was judged in the light of the preamble. among overall justiceability of constitutional preamble. justiceability, judicial enforceability of constitutional preamble. recognized in a growing number of jurisdictions. one equal jurisdictionary attack on shikritar tabishoy. according to this particular opinion, shuruheche is starting in France and Germany in the early 1970s. Shruturan, the stand taken by our Supreme Court in 1989, is clearly in line with the modern frame in this field that started back in 1970s. Shruturan, whenever we speak about judicial enforceability of the preambles, we must refer to the recent claims, the recent case laws in Bangladesh and worldwide as well. we must not reach to a conclusion, to an unfair conclusion based on only some classical case laws. okay. I mean, one journal article today, I have continued the continuation. I have written the continuation, because I am talking about the French development. Because it is the landmark development. which has been identified, in the global constitutional gene pool. this is the landmark development. I have written the landmark development. That is the landmark development. which has been identified, in the global constitutional gene pool. the traditional obsession with the text of the Constitution lost its dominant position. What a wonderful statement! अरिकिन आमादरी सब्कुंतिने प्रजज़्यू We tried many times to distinguish between constitutional article and constitutional preamble and we tried to prove unfortunately that the text of the preamble does not hold that much weight unlike the text of the constitutional article. The author is saying, I am quoting from Oxford Encyclopedia, In France, the traditional obsession with the text of the Constitution lost its dominant position. To teleological approaches, to interpretation, once the council constitutional came round to the view that the parameters for the review of constitutionality of legislation are not exclusively found in the constitutional provisions on legislative competence and procedure, and Constitutional text the basis of 1946 preamble, 1946 constitution's preamble, the review could be made on the basis of that particular preamble, which are both referred to in the preamble of the 1958 constitution, a 46 constitutional preamble, among French declaration, 1958 French constitutional preamble it refers to . And the author is saying that the latest position that started in 1970s in France was in favour of taking into consideration those statements made in the preamble in order to make the review of constitutionality of different other legislation. Touchstone banat it is. I am not in the 1989 8th Amendment case say, the preamble of the constitution can be used as the touchstone, as the touchstone. I liked that particular phrase used by the appellation of the Supreme Court of Bangladesh. Okay, continuation of that statement. It is a last slide on that particular statement. This break with traditional approaches, the traditional approach of France was in 1970s. India was in 1970s. The traditional approach of France was in 1970s. But of course, as a part of the global constitutional gene pool, Bangladesh also could not deny the influence of different other classical thoughts on this particular point. We are trying to reach to a clear conclusion regarding judicial enforcement and judicial enforceability of the preamble of the constitution of Bangladesh. We are going to go to the correct election. Okay, I am the Supreme Court of the Supreme Court of the Honig Gurali Judgment of the Honig Gurali Judgment of the Honig Gurali Judgment. That is why I am not sure the decision of the constitution. Author, what is your question? About the French development? This break with traditional approaches to interpretation was all the more remarkable since the Council constitutional in recognizing the legally binding character of the preamble. Legally binding character of the preamble. It is recognized in France. It ignored an explicit statement made by the drafters of the 1958 constitution that the preamble was devoid of any legal effect. What a wonderful development in the French constitutional law. The preamble has a strong legal effect. The preamble has a legally binding character, of course. which is the means of the layman for the courts. Let us come back to our jurisdiction. Let us come back to our jurisdiction. What is our Supreme Court? I mean we can now let full judgment. सबस्क्राइब में जावसा, भीकिर शयु पर अप्रिक, मैं मिन जेहरे भेंग। इस ङुझके नहीं जाथ, और इस भाइब नॉर्य हम जाएंग, पन्झेरीखःओ चाहतो है। यह चाहें है, यह में इन इन के चाहें है। बंगलदेश के एग्सितिं रिटरी एखें कि छो कन्फेशन ओरी आखें, इथे जुट नहीं काम आरूविशी गुरुट्थी उपस्थापन कर चेश्ट कोची well and has given interpretation and meaning to the preamble in conformity with other constitutional provisions of the constitution the rule of law contained in the preamble was judicial enforced apart from that different other constitutional provisions in that particular case were interpreted in the light of the preamble शुदरन preamble निजेशुदू enforceable हाई न preamble constitution और अनन बिधान के एक्टा इंटर्प्रेटिशन दिते हो शाज़ परे अवाधर preamble निये अरो के शुके खुबी मज़र मज़र judicial observation आचे शेगुल आपना अम देखो अमार फर्स लेक्टर है अमी वीद पीपल preamble निये शुरू हुएचे शेटर वेक्टा अमी दिये चिलं शेटर निये अमादे सुप्रीम कोट आरो के इंटरेस्टिं कोथा बोलेचे अमी शेखना जाची अमादे सुप्रीम कोट आपले दिशन इंगर्म्न ऑ्मादेश ऑ्र्स काथ अमादेश्णव पूर्प्राइब्सियर आप्राइट पूर्पार्पोर्ति शेता हम्रते ग्वू. अब शव्र्प्राइब्सियर अपलेट पूर्प्राइब्सियर अपलेट शेता। The meaning of We the people mentioned in the beginning of the preamble of the constitution of Bangladesh has a different meaning has a different meaning than that of the same phrase that has been used in the preamble of the Indian and American constitution. Indian constitution We the people पीपल दे बेबहर करा हेचे, American constitution, we the people, also with our constitution. अमांदे र constitution हो वीधा people बेबहर करा हेचे. सब्गुणी अर्थ की same, आमने गुलचे, सुप्रीम गुट गुलचे ना, खबुली अर्थो same ना. And these constitutions have to be interpreted in that context. In that context. Constitutional interpretation एक्ता थी॓री आओछे, contextual interpretation. चैंक चांच्छुप्छलिए कॉट्सेटिए कूर चेंगें . ज Heeूनु वीजच्छुपिपृटिएशिया कॉर शुटिभाजते, इ09 सोटिदी अइंडिया कॉरेजव चॉर चुनुपिशे लोग हुडूरिया कॉर चुनुटीजिया बांग्लाधीशी कंटेक्स्ट ये वीवेचना करा desorryable पिपल inson के एटार और्था और ये वीवेचना कहवे। जे विधा पीपल के अम्रा कोथा है कानेक्थ कुरूबू। अमें किता अमार बुक्तेता शुरु तेटा बोले छिलम। जे पीएंबल एर एनफोर्सेबिलेटी निया अम्रा कथा बोल्बू। अब पीएंबल एर बिभिर्न अंशनी एर जुडिशेरी जेशमस्तो डेक्खा दियेचे शेगुलू अम्रा इस सिरीज अव लेक्चर इर मुद्धा अम्रा तुले दरू। Okay, the court continued, court continued, saying that same phrase, different context, different meaning. This preamble is completely different from those of other countries. अमाद पीएंबल ते आलादा, आलादा. I mentioned earlier that there is a bit similarity as regards the independence of our country with USA. Can USA at a declaration of independence? अमाद पीएंबल ते शो, at a declaration of independence. And as such we have some similarity. But still we are distinctive. Can we distinctive? Okay, court said, continued, Though in the preamble we notice the expression we the people in other constitutions as well. But the connotation and denotation of the word we is not same in all documents. Not same. The constitution of each country has to be interpreted in the light of our own historical background. And commitment of that is struggle and sacrifices. It is that historical background that distinguished the preamble of the constitution of Bangladesh from that of others. From Indian constitution and from American constitution. Because we know that we have a glorious historical background of our constitution. Of the birth of our nation. The first word of the first sentence of the preamble of our constitution. Of the people's Republic of Bangladesh is, We. We. From within the first sentence, We. The strength of a nation lies in this word and spirit of we. The strength of a nation lies in this word and spirit of we. and Supreme Court has rightly commented that this is the key for building a new nation to unite the newly born nation एक जाती तेके जेती शदिरोदर माध्ध में बांगलादेशी एक्टी जाती स्वक्त शिष्टी हुएचे अनुस्ठनिक भवे एक्टी जेशेश्टी कनेक्ट कोईचे शेटीके गठन कर जन्न, गोड़ेतु लाट जन्न, की हिशब एकाच कोट्छे एई वी शब्दोर्टा एक ने की तारक्ती कोथा बोले रखा भालो आमरा किन्तु एई भिन्नो जाती स्वक्तार उस्तित्तिर भित्ति तेई आमरी मड्सी प्याट्टि एच्ट्सित प्रिझन, एप्डेश्टीि एगलान एट्वार् में एग्याटि तॉले वी रेक्षा हुंद्र रेक्षा सुप्रिम कृट दियचे a community remains a community unless all those who belong to the community can assimilate themselves in this mysterious chemistry of weeness the moment they are elevated to this stage they become a nation a community a community a sense of we आजबे, वी, एक्ष़ते कोरे फिल भे, तोकन शे कम्यूनेटीटा तर्ण इंट आ नेशन. अमने ब्यक्ता पूचिए, प्रेम्मल बिविन शब्द र ब्यक्ता, अमने शुप्रीम कोट केमों भविदी एचिए, शे गुला मने पूचिए. अमने ब्यक्ता पूचिए, अमने शुप्रीम कोट बिविदी एचिए, प्रेम्मल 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 बिविदी एचिए, प्रेम्म achiever of the sovereignty and hence the constitution the members of the constitution assembly were all people's representatives the preamble therefore indicates that the legal basis of our constitution is the people the ultimate source of all power is the people the ultimate source of all power the preamble is the supreme court the preamble is the source of all power people people the preamble people of the people that is the grand norm or in his language grand norm in in the constitutional setup of the legal system of the court continued our preamble clearly spells the backgrounds and objectives of this republic the framers of the constitution Jaramila Esangvidan Baniyachan clearly stated this philosophy aims at objectives of the constitution and to describe the qualitative aspect of the polity the constitution is designed to achieve the philosophy of bangladesh as a state the trajectory of bangladesh established a socialist society free from free from exploitation in which the rule of law fundamental human rights and nine other elements that i explained clearly in my last lecture a society bangladesh established and the court continued to say that there is a strong relationship a close relationship between the and the struggle for liberation and the constitution a linkage this is what our family stands for and every time we interpret it we must keep ourselves alert about the increasing link increasing link between the spirit of our historic struggle for national liberation and the scheme of our constitution which embody that spirit एवां कोट एई फिलोसोफी एवां अब्जेक्टिप के कन्क्लूट कोट्टेगी बोलो छे एई जे शप्नोट आम्रे दिख्छी तो इस्टाब्लिश एम एगलेटर इन ससाइटी एक शोशन मुक्तो एक शम्मेर जे स्वमाज बैवस्था आम्रे इस्टाब्लिश करार जे शप्नो दिख्छी एई शप्नोटी जे प्रियम्बल एव बुलेदा हाँचे शेई प्रियम्बल is nothing but Magna Carta for this nation एई नेशनेर एजाती रेक्टा Magna Carta कैनो? करन एई प्रियम्बल आर मुद्धे आमादे शे शप्नेर कथा की बुलेदा हाँचे जा आमादे की शप्नो आमादे शप्नो होच्छे एई धरणनेक्टा तुए स्टाब्लिश्टा सोशालिस सोसाइटी free from exploitation in which the rule of law, fundamental human rights, equality and justice तीन धरणनेर economic, social and political एई बीश्वरगुली थागबे शे शप्नो जे हेता इखाना आचे शे जुन्न इटक आमरा मेंग में कार्टा बुलची आमरा बुलची माने आमादे सुप्ट्रीम कोर्ट एपलेट दिविश्वरगुली बुलेचे शे ब्याक्खा गुली आचके आमी तुले दुले दुच्छी आमरा प्रटीम बिले कों सुप्ट da आमस्टर्थेस ओ अबेरन आचेस्ट एपलेट, दीविश्वरगह एक पुरिश्वकार करता है, एपलेट, जे काली दिविश्वर्ग में of innumerable martyrs who sacrifice their lives for a noble purpose. शाधिनोता जुद्धिर बीर शोहिद्धिर रख्तुदिय लेखा एप प्यम्बल एती बोलेचे न आमादे Supreme Court एप्रेट दिविशन. अब शेशप्ट टेकी शेट आमादे शौंग विधन बोलेदा चे ओके तो आमार मने है जे आचके आमादे लेख्चट एपर जुद्धिर थाकलो आमी नेक्स लेख्चरे बाके जुदिशल अब्सरवेशन गुली नी आजबो अब एविशे आमादे तीन चेक्ट लेख्चट दित चाहिए to make clear the interpretation of the preamble of the Constitution of Bangladesh. Thank you very much.